Hello everyone, good morning, welcome back to my channel and welcome back to another vlog. अभी देखो पेनी पीछे से गई बालकनी में, तो वो बालकनी में जाती है पेड़ खाने के लिए। अभी सुबह हम जब भी बालकनी खोल देते हैं सबसे पहले जाके पेड़ खाती है। इसी के रीज़न से हमने घर के अंदर कोई लाइफ प्लांट्स नहीं रखे हैं। अभी जितने भी सब कुछ दिखेंगे आपको आर्टिफिशियल प्लांट्स हैं और हमारे पास काफ़ी सारे प्लांट्स थे। कोविड के टाइम पर हमने काफ़ी सारे प्लांट्स खरीदे भी थे और उससे पहले भी रखा हुआ था, पर कोविड के टाइम पर ही पेनी को हमने लिया था। तो हाँ, कोविड के टाइम पर ऐसा हुआ कि हमारे यहाँ पे एक मार्केट है, संडे को उस मार्केट में काफ़ी सस्ते में बहुत सारे ऐसे हाउस प्लांट्स और जो भी दूसरे तरीके के प्लांट्स हैं ना सारे मिलते हैं, फिशेस भी मिलते हैं। तो हम संडे को चले जाते थे, छः बजे से खुलता है वो मार्केट, हमारे घर से कुछ पंद्रह बीस किलोमीटर का रास्ता है। मैं मेरे हस्बैंड को ऐसे ज़बरदस्ती उठा के लेके जाती थी। पर हाँ, जब पेनी बड़ी हुई धीरे धीरे करके she started eating plants और बहुत सारे ऐसे हाउस प्लांट्स हैं जो कि पेट्स के लिए टॉक्सिक होते हैं। मैंने इंटरनेट में सर्च किया, फिर जाके देखा ये सारे अग्लोनिमस एंड और भी कुछ snake plants and everything is toxic for pets. तो फिर जाके हमने सारे प्लांट्स को ना ऐसे विंडोज़ में शिफ्ट कर दिए थे बालकनी से। और विंडोज़ में इतना ज़्यादा पानी आती है बारिश के टाइम पर कि उस पानी के वजह से सारे जो प्लांट्स है वो ख़राब हो गए, क्योंकि जो हाउस प्लांट्स है उसमें बहुत ही कम पानी डाली जाती है और बहुत ज़्यादा पानी हो जाने की वजह से उनका जो रूट्स है वो सारे ख़राब हो गया। अभी तो हमारे पास बहुत ही मिनिमम क्वांटिटी में है, कुछ मनी प्लांट्स वगैरह है बस। और अब ये देखो, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये रिफ्लेक्टर है जो कि मैं ऐसे जब मेकअप वीडियो वगैरह बनाती हूँ तब इसको लगाती हूँ ताकि जो लाइट है वो पूरे का मतलब रूम के अंदर खिले। मेरे पास दो तीन लाइट है, पर बहुत सारा लाइट अगर आप डायरेक्ट लगा दोगे ना तो जो फोटोज़ और वीडियोस होती है ना वो जल जाती है। इसीलिए रिफ्लेक्शन जो है इसको अगर लगा दोगे तो एक सॉफ्ट लाइट आती है और एक या दो लाइट यूज़ करके ही आप अपना ब्यूटी वीडियो फिल्म कर सकते हो। और वो भी एक लाइट जो है उसको आप फुल वॉल्यूम में देने का भी ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा डिम करके रख के भी अच्छा वीडियो आएगा। यहाँ पे मैं आपको एक मेकअप ट्यूटोरियल दिखा रही थी, पर क्या हुआ कि इसकी जो साउंड है वो रिकॉर्ड हुई तो थी, पर बाद में मेरे से वो कैसे करके डिलीट हो गई। इसके वजह से मैं ये जो ट्यूटोरियल क्रिएट किया था ये मैं आ, नहीं डाल पाऊंगी। तो ऐसे ही vlog में आपको दिखा दिया। ये था मेकअप लुक और ऑफकोर्स मैं फ्लाइट के लिए तैयार हो रही हूँ। ये एक सिल्वर चेन है जो मैं पहन के जाती हूँ और एक छोटा सा इयररिंग, और ये जो ब्रेसलेट पहन के रखती हूँ ना घर पे, इसको ऊपर पहन के जाना पड़ता है अपर आर्म में, क्योंकि कोई भी ऐसे गोल्डन चीज़ें पहनना अलाउड नहीं है, ओनली सिल्वर इज अलाउड. और जेमस्टोन्स जो है उसको आप कोई भी विजिबल एरियाज में नहीं पहन सकते। जब मैं गई थी तब भी तीन बज रहा था और अभी साढ़े तीन बजा मैं वापस आई। और वापस आके सबसे पहले मैं फ्रेश हो गई, मेकअप रिमूव कर लिया, थोड़ा सा नहा भी लिया था। बहुत ज़्यादा टायरिंग थी ये जो फ्लाइट होती है ना, चार सेक्टर होती है। कोलकाता से हम पहले बैंगलोर जाते हैं, फिर हम जाते हैं कोचिन और वापस कोचिन से बैंगलोर लौटते हैं and then we come back to Kolkata. तो यस, बारह घंटे से भी ज़्यादा हो जाती है ये फ्लाइट तो। तो वापस आके बहुत ज़्यादा टायर्डनेस होती है, बिल्कुल भी मन नहीं करता कि आप कुछ भी करो, सो जाने की मन करती है।
पर मेकअप रिमूव करके थोड़ा सा स्किन केयर कर लेती हूँ अभी तो मुझे आदत भी हो गया। पर क्या है ना कि अभी कुछ दिनों से ना आप देखते होंगे कि मैं मोस्टली मॉर्निंग फ्लाइट्स करती हूँ। तो जब ऐसे morning flights back to back करती हूँ, ये रात वाली फ़्लाइट करने में मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। अभी से लेके मेरे ना ऑलमोस्ट सारे ही फ्लाइट्स ऐसे नाइट को है। इसके बाद भी मेरे दो back to back flight है जो कि लेट नाइट है मतलब मैं शाम को जाऊँगी और सुबह वापस लौटूँगी। यहाँ पे देखो मैं जो थम्स अप उस दिन खरीद के लेके आई थी, वो पीने का मन किया। इसी के रीज़न से मैं ज़्यादा नहीं खरीदी, एक छोटा सा ही बॉटल खरीद के लेके आई थी। जब भी ये घर पे रहते हैं ना, मुझे ऐसे पीने का मन करता है, सुबह साढ़े तीन बजे सोचो कौन थम्स अप पीता है। और फिर पेनी को लेके मैं सो गई थी। Penny is the best cuddler, बहुत अच्छा कडल करती है वो। तो जब भी मुझे ऐसे अकेला महसूस होता है या family का याद आता है, मैं पेनी को लेके आ जाती हूँ कडल करने के लिए। अब सुबह उठ के मैं सबसे पहले क्लीन कर रही थी ये वाला जगह, जो कि बहुत ज़्यादा धूल पड़ जाती है इसमें, पता नहीं कैसे, क्योंकि विंडो जो है उस साइड का बंद ही रहता है। बस एक छोटा वाला विंडो जहाँ पे आपको पीछे कैमरा दिख रही है शायद, वो ही खुली होती है, पर हाँ बहुत ज़्यादा धूल आ जाती है। देख रहे हो कैमरा कहाँ रखा है मैंने, वो विंडो में। पहले मुझे वहाँ पे कैमरा रखने के लिए डर लगती थी, तो वहाँ पे मैंने एक प्लाईवुड का प्लेटफॉर्म बना दिया ताकि मेरा कैमरा जो है वो सेफ रहे। और ये मेरे मनी प्लांट्स हैं, अभी तो बस यहाँ पे तीन ही बचा है और उस वाले छोटे वाले कमरे में दो तीन है, बहुत अच्छे से ग्रो हुआ है। बाहर काफ़ी ज़्यादा धूप निकली थी। ये मेरे लाइट्स है, ये तीन लाइट्स है मोस्टली जिसमें मैं फिल्म करती हूँ। यहाँ पे मैं सर पे तेल लगा रही थी, बहुत दिन से मैं बस हेयर ग्रोथ सीरम ही यूज़ कर रही थी, ऑयल लगाना बंद कर दिया था करीब एक हफ्ते से, पर आज मुझे बहुत ज़्यादा मन किया क्योंकि इतना ज़्यादा ह्यूमिडिटी है ना, जो ऑयल लगाने से चिपचिप होती है वो वाला फीलिंग अच्छा नहीं लगता। पर अभी मैं शाम को नहाने वाली हूँ फिर से, तो दोपहर को ऑयल लगा के मैं थोड़ी देर सो गई थी। सुबह आके जो सोते हैं ना हम तीन चार घंटा, उसमें नींद पूरा नहीं होता है, और अभी फिर से तीन घंटा सो गई थी मैं। फिर भी ना ऐसा लगता है आपको पूरा दिन थोड़ा अजीब सा फीलिंग होती है जब आप रात को नहीं सोते हो। यहाँ पे मेरे एक दोस्त कॉल किए थे, मैं काफ़ी देर उसके साथ बातें किया और चाय भी पिया। थोड़ा बहुत मेरा काम भी बचा था एडिटिंग का, वो भी कर लिया था। अब देखो फिर से मैं बैग लेके आ गई, मतलब मेरी फिर से कल फ़्लाइट है। और यही होता है रात को फ़्लाइट जिस दिन होता है ना, उसके नेक्स्ट डे बस एक दिन छुट्टी होती है और फिर नेक्स्ट डे सुबह अर्ली मॉर्निंग वाली फ़्लाइट होती है, जिसके लिए हम आई थिंक पाँच पंद्रह तक कैब में बैठते हैं, तो मुझे चार बजे उठना पड़ेगा। जब भी ऐसा कोई फ़्लाइट हो, मैं रात को नहा के बाल सेट करके, यूनिफॉर्म सेट करके, सब कुछ रेडी करके सोती हूँ ताकि सुबह उठकर बस मेकअप करके निकल जाऊँ। अगर ये सब कुछ मैं सेट करके नहीं सोऊँ ना, तो सुबह मुझे और एक घंटा पहले उठना पड़ेगा, जो कि मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद। लास्ट वीडियो में जब मैं आपको बताई थी कि मैंगोज़ खाने की वजह से मुझे पिंपल और रैशेज़ आ रही है फेस में, तो आप सबने मुझे ये बताए कि आप पानी में थोड़ी देर उसको भिगो के रख दो, तो मैंने आज वो ही किया था। And you guys are so sweet. आप हमेशा कोई भी चीज़ के लिए मैं अगर बोलती हूँ, आपके पास जो सलाह होती है आप मुझे बताते हो, उससे ना बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी होती है। मुझे पहले भी हुए हैं और इस बार भी क्योंकि आप देख सकते हो मेरे फेस में एक भी पिंपल है नहीं अभी, क्योंकि कुछ दिनों से जब से आप मुझे ये बताएँ तब से मैं मैंगोज़ को भिगो के रख रही थी और ऐसे ही मैंगोज़ खा रही थी। तो हाँ, ये तो काम किया। Thank you so much guys जिन्होंने भी मुझे ये सलाह दिए। अभी हम यहाँ पे डिनर करने के लिए बैठे थे। डिनर में हम रोटी खाते हैं मोस्टली। मुझे तो राइस खाना भी पसंद है, पर मेरे हस्बैंड को राइस खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद। तो हाँ, मैं कंप्रोमाइज़ कर लेती हूँ और इतना ज़्यादा राइस खाना अच्छा भी नहीं, क्या पता कल को मेरी वेट गेन होना स्टार्ट हो जाए, ऐसे होती नहीं है, पर you never know. अभी हम तीनों सो गए हैं, वो थोड़ा जल्दी सो गए थे क्योंकि सुबह उठनी पड़ेगी चार बजे। और पता है ऐसा लगता है कि सोते ही अलार्म बज गई, बस जैसे तीन चार घंटा सोई मैं, पर वो महसूस ही नहीं हुआ। ऐसा लगा कि मैं सोई और दो मिनट में उठ गई। यहाँ उठ के फ्रेश होके मैं कॉफ़ी लेके आ गई थी, मेरी कोल्ड कॉफ़ी। अभी चाय बनाने का मन नहीं करता है, बस पीने का मन करता है, तो मैंने सोचा नहीं अभी कोल्ड कॉफ़ी पी लेती हूँ। थोड़ा सा लेट भी हो जाती हूँ कभी कभी उठने में, आज भी जैसे थोड़ा सा लेट हो गई थी। और मैं आज भी कोशिश कर रही थी कि मैं माइक में बात करूँ, पर I am trying to figure it out somehow. वो जो मेरे फाइल्स होती है ना जिसमें रिकॉर्ड होती है मेरी वॉइस, उसको मैं इसके साथ मैच नहीं कर पा रही हूँ वीडियो के साथ, और कहीं ना कहीं वो फाइल गुम हो जा रही है। I am still trying to figure it out. ये था मेरा मेकअप लुक आज के फ्लाइट के लिए। यहाँ पे मैं जो हर रोज़ करती हूँ आप देखते हो वही सारी चीज़ कर लिया था। पेनी यहाँ पे ऐसे सो रही है देखो। इस समय जब मैं जाती हूँ ना फ्लाइट के लिए, तब पेनी और पेनी के डैडी को देखकर बहुत जेलस फील करती हूँ। वापस आ गई थी पेनी, तब सोफे में सो रही थी। सुबह फ्लाइट में जाने का बहुत सारा बेनिफिट भी है, पता है आप डेढ़ दो बजे तक वापस आ जाते हो, फिर आपके पास पूरा दिन होती है, आप कुछ भी करो जो भी अपना काम है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी मेरे जो मेकअप है, जब गई थी तब तो बहुत अच्छा था, अभी देखो कितना ऑयली हो गया है। पर आप इसको फिक्स कर सकते हो, एक टिश्यू पेपर लेके आप बस पूरे फेस में ऐसे डैप डैप कर दो और आपका जो मेकअप है पूरा एकदम फ्रेश हो जाएगा। और इसके बाद तो मैं और एक फ़्लाइट के लिए भी जा सकती हूँ। मैंने बहुत सारे वो वायरल टूल्स देखे हैं जिसमें वॉल्केनिक रोलर एक है जिससे आप अपना फेशियल ऑयल मेकअप के ऊपर जो आ जाती है उसको हटा सकते हो। पर मुझे ना वो बहुत ज़्यादा अनहाइजीनिक लगता है, क्योंकि अगर सोचो मैंने अभी एक बार यूज़ किया उसको तो दोबारा यूज़ करने से पहले मुझे तो उसको धोना पड़ेगा ना, क्योंकि वो जो ऑयल है उसमें कितना बैक्टीरिया और फंगस होती होगी। अब दोबारा से उसको मैं यूज़ करूँगी तो उसके वजह से मुझे फंगल एक्नी भी हो सकती है, तो मैं वो रिस्क नहीं लेती और टिश्यू पेपर मेरे लिए बहुत अच्छा काम करता है। फिर मैंने क्लिनिक का वो क्लेंजिंग बाम जो मैं यूज़ करती हूँ यूज़ करके मेकअप रिमूव कर दिया था। मैं आपको यही बता रही थी कि इससे ना क्या होती है, आँख जलती है। अगर आप ये रब करते करते आँख खोल दिया ना तो आंखों के अंदर चली जाती है और बहुत ज़्यादा बर्निंग होती है आंखों के अंदर। और यहाँ पे पेनी के डैडी निकल रहे हैं, हम सी ऑफ करने आए उनको। इसके बाद मैं पेनी को खाना खिलाऊंगी सबसे पहले और फिर मैं खाना खाऊंगी। एंड then मेरे बहुत सारे काम बचे हुए हैं जो मुझे कंप्लीट करना है। पेनी को खाने में हम अभी देते हैं चिकन सूप विथ राइस, और सूप के अंदर सब्ज़ी डलती है, कैरेट्स बीन्स होता है, उसके साथ कभी कभी पोटैटोज़ और जो भी मतलब सीजनल सब्ज़ी होती है वो हम थोड़े थोड़े डाल देते हैं। कैसे खाना खा रही है देखो। पेनी को खाना खिलाने के बाद मैं भी खाना खा लिया था और यहाँ पे मैं बैठ रही हूँ एडिटिंग करने के लिए। मेरे जो कंप्यूटर है वो खोलने के लिए करीब दस मिनट लेता है। तो उसी के बीच में मैं आपको दिखा रही थी मेरे सारे मेमोरी कार्ड्स और पेन ड्राइव्स। मेरे पास अभी आई थिंक चार पाँच मेमोरी कार्ड्स है, पेन ड्राइव्स है दो तीन, क्योंकि मेरे जो पुराने वीडियोज़ भी है ना उसको भी मैं स्टोर करके रखती हूँ एक मेमोरी कार्ड में, उसको डिलीट नहीं करती, क्या पता कल को कुछ हो जाए। आपको पता होगा कि फेसबुक में कोई मेरा जो वीडियोज़ है उसको कॉपी करके दूसरे नाम पे डाल रहे थे और मेरे नाम पे बहुत सारा फेक पेजेस भी है जिसमें वो लोग मेरे यूट्यूब वीडियोस को डाउनलोड करके जाके वहाँ पे डाल देते हैं। तो हाँ, मेरा एक ओरिजिनल पेज भी है जो मैंने बनाया, उसका जो लिंक है आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगी, आप चेकआउट कर सकते हो। और अगर दूसरा कोई पेज दिखे आपको उसके बारे में मुझे प्लीज़ बताना, इंस्टाग्राम में भी बताना, नहीं तो यूट्यूब में भी आके बता देना, तो मैं उसके बारे में कंप्लेन करूँगी ताकि वो लोग मेरे वीडियोस को ऐसे कॉपी ना करें। ये vlog को मैं यहीं पे ख़त्म करूँगी, आपके साथ मैं फिर से मिलूँगी नए vlog पर। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।